इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
SBL Solidago Virgaurea Dilution मूत्र विकारों के उपचार, आमवाती दर्द से राहत और प्रोस्टेटिक स्नेह में एक प्रभावी उपाय है। यह मूत्र प्रवाह को बढ़ाने में मदद करता है और पेशाब से बदबू आने की समस्या को कम करता है। होम्योपैथिक फॉर्मुलेशन के आधार पर इसका सुरक्षित रूप से उपयोग किया जा सकता है और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, इसका उपयोग प्रोस्टेट संक्रमण और आमवाती दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। दो, यह मूत्र विकारों के उपचार में मदद करता है और पेशाब करते समय दर्द से राहत देता है। तीन, गुर्दे और मूत्राशय के आसपास के क्षेत्रों में दर्द से राहत दिलाने में मदद करता है। चार, पराग के सांस लेने से संबंधित समस्याओं का भी इलाज करता है, जो फेफड़ों में समस्याएं पैदा करता है। पाँच, पीठ दर्द को कम करने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।